Hello everyone, welcome back to our channel. मेरी पूरी कुक स्पॉट फैमिली, आप सभी स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें और खूब खुश रहें। हर दिन यही मेरी अभिलाषा है। आज का व्लॉग क्या है वो तो आगे होगा रोज़ की तरह ही, लेकिन इससे पहले रोज़ की तरह ही सवाल और जवाब। मैंने पूछा था कि आप सभी लोग शादी के बाद कहाँ घूमने गए थे या हनीमून के लिए कहाँ गए थे, और मुझे पता है कि वो जिस ज़माने में हम लोग की शादी हुई थी उस ज़माने में हनीमून के लिए बहुत ही कम लोग गए होंगे, और या फिर ये था कि पहली बार कहाँ गए हैं। सभी ने जवाब दिए, पढ़ के बहुत अच्छा लगा, बहुत मज़ा आया। और मेरे से भी पूछा जाता है और हर बार मैं सवाल देने के बाद जवाब देना भूल जाती हूँ क्योंकि पिछला वाला दे रही होती हूँ, तो मेरे से भी पूछा गया है। तो मेरा जवाब ये है कि पहले तो हम शादी के बाद कहीं घूमने गए ही नहीं थे। हाँ, शादी हुई तो जो गांव के मंदिर देवी देवता होते हैं उनको पैदल ले जा कर के जो मंदिर के दर्शन कराए गए थे वो मुझे आज भी याद है, पैदल पूरे गाँव भर के मंदिर दर्शन। और दूसरा कि फिर मेरी चाची आगरा रहती थी, चाचा की पोस्टिंग आगरा में थी जिनके पास अभी मैं गोरखपुर गई थी। तो पहली बार फिर हम कहाँ गए थे, ये सवाल का जवाब ये है कि फिर हम आगरा गए थे। फिर आगरा से ही उन्होंने गाड़ी करके दी थी और उनकी गाड़ी से फिर हम लोग मथुरा वृंदावन भी घूमने गए थे और आगरा भी घूमे थे। चाची की चाचा की वहीं पोस्टिंग थी तो वहीं गए थे, उनसे मिलना भी हुआ और घूमना भी हुआ। और अब आज का सवाल ये है, मैं सोची थी क्या पूछूं क्या पूछूं, तो आज का सवाल तो ये है फ़िलहाल कि आपको टीवी सीरियल में कौन सा सीरियल पसंद है। इससे भी आप मुझे आपकी चॉइस पता चलेगी, क्योंकि इतने सारे प्रोग्राम्स आते हैं मुझे लगता है, लेकिन हर प्रोग्राम हम किसी को हर किसी को अच्छा नहीं लगता है। कुछ खास कोई एक प्रोग्राम है जो सभी को पसंद है, एक आध एक दो भी हो सकते हैं, ऐसा नहीं कि एक ही। आपको टीवी अगर आप खाली हैं घर के काम से, बच्चे घर पे नहीं हैं, आप टीवी ऑन करते हो या आपको टाइम से बिल्कुल रहता है कि मुझे ये देखना है, तो वो कौन सा सीरियल है वो मुझे बताना, ठीक है। आज थोड़ा चेंज करते हैं अपनी लाइफ से, दूसरों की लाइफ में झांकने की <laughs> कोशिश करते हैं, क्योंकि सीरियल में तो यही है, दूसरों की लाइफ देखना है और मज़े करने हैं। और अब हमारी देखो अभिलाषा की लाइफ क्या है, सुबह से रात तक के बस काम धंधे लगे पड़े रहते हैं और सबके वही हाल है। घर घर गृहस्थी वाली मम्मियों के, हम होम मेकर्स का हाल सेम टू सेम है, सेम पिंच। और एक लाइन मैं फिर से बोलना चाहती हूँ कि यदि आपको आज का ब्लॉग पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा।
कल जब मैंने तरोई की सब्ज़ी बनाई थी उस टाइम पर भी घर में सेम और तरोई थी, तो मैंने कल तरोई बना ली थी। और सेम को धो करके फिर ऊपर और नीचे का हिस्सा निकाल करके छिलका, और फिर बीच में से पूरी सेम खोल करके चेक करके और उसके भी फिर छोटे छोटे टुकड़े करके मैं इस तरीके से सेम को बिनार के रखती हूँ। फिर ये टाइम पे जब सुबह बनाना हो ना तो आराम रहता है, क्योंकि इन सब चीज़ों में टाइम लगता है। इसका सारा ये जो ऊपर और नीचे का हिस्सा है वो निकाल करके साइड के रेत से निकाल करके फिर इस कंटेनर में मैंने जाली लगाती हूँ नीचे और बीच में ये फोम शीट रहती है, जिसमें वेजिटेबल्स में जो मॉइस्चर भी रहे ना तो उसमें सोक कर लेता है फोम में, तो फिर सब्ज़ी गीली नहीं होती। इस तरीके से सब्ज़ी तैयार करके मैं फ्रिज में रखती हूँ। ये कंटेनर, तीन कंटेनर हैं मेरे पास। और फिर अगले दिन मॉर्निंग में सुबह शुभम का टिफ़िन, फिर आँख खोलते ही सिर्फ यही प्लानिंग रहती है कि क्या बनना है, उसके हिसाब से फ्रिज से निकाल के डब्बा बाहर रखती हूँ। और अब होते हैं काम शुरू। और जब ये सब तैयारियाँ पहले से होके रखती हैं, हमें टाइम भी कम लगता है, यानी हम टाइम से अपना काम कर लेते हैं, समय की बचत। बस फिर क्या था, धुली साफ़ सुथरी रखी हुई है। कढ़ाई में मैंने सरसों का तेल डाल के गरम किया, इसके बाद लहसुन बारीक कटी हुई डाली है, साथ में मैंने डाला है जीरा एक छोटी चम्मच, और फिर हरी मिर्ची काट के डाल दिया। हरी मिर्ची तो हर सब्जी में डालती ही हूँ मैं। साथ ही मैंने आलू छोटा-छोटा काट के डाला है, हल्दी और हींग के साथ नमक भी डाल दिया है आलू में ही, ताकि जल्दी से पक जाएंगे। नमक डाल दिया है, फ्राई फ्राई से आलू करने हैं और सिर्फ हल्दी डाल करके ही पहले ही सब्जी पका ली है। और अब इसमें कटी हुई सेम डाल दी है, सारी सेम डाल करके अच्छे से मिक्स कर लिया। आलू पहले ही थोड़े हल्के हल्के से फ्राई हो चुके थे और फिर अभी बाकी की सब्जी के साथ में पकते रहेंगे, ढक के रख दिया। इसमें हींग का टेस्ट, खुशबू बहुत अच्छी लगती है। और सिर्फ हल्दी डाल के पकाने के बाद अभी मैंने याद आया कि गाजर भी डालनी है, तो मैंने अभी गाजर भी छील के छोटा-छोटा पीसेस कट करके डाल दिया है। बस इसी तरीके से सारी सब्जियों को मिक्स कर लिया है, गाजर, आलू और सेम, और ये मिक्स सब्जी है। और सब्जी पक गई है। अब मैंने डाला है धनिया पाउडर, थोड़ा सा लाल मिर्ची पाउडर, बस, और कोई मसाला नहीं, गरम मसाला भी नहीं, कुछ भी नहीं। कई बार तो मैं धनिया और मिर्ची भी नहीं डालती हूँ, तब भी ये सब्ज़ी बहुत अच्छी लगती है। बस सेम फ्रेश होनी चाहिए। अब इसमें कटा हुआ धनिया पत्ता डाल करके गैस बंद कर दिया है। और आज मैं इसमें कुछ और भी ऐड करने वाली हूँ, गीला नारियल। गीला नारियल मैंने तोड़ करके फ्रिज में स्टोर कर लिया है, फ्रीज़र में। लास्ट टाइम मुझे किसी ने बताया था कि semkisabji में वो डालती हैं गीला नारियल कद्दूकस करके, तो मैंने कद्दूकस किया है, एकदम सॉफ्ट हो गया है क्योंकि ये छोटे महीन वाले कद्दूकस से मैंने इसको ग्रेट किया है और इसे मिक्स कर दिया है। गीले नारियल का टेस्ट semkisabji में बहुत अच्छा लगता है, ये बात मैंने सुनी थी, कहीं देखा भी था, लेकिन कभी ट्राई नहीं किया था। फिर जब मैंने लास्ट टाइम ये कमेंट रीड किया और मेरे पास था गीला नारियल, तो मैंने सोचा चलो आज डाल के देखते हैं, और ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लग रहा था। Thank you जिन्होंने मुझे याद दिलाया और ये टिप दी। अब शुभम के टिफ़िन के लिए पराठे सेक रही हूँ मैं, बस फटाफट से उसके दो पराठे सेकते हैं। सब्जी रेडी है, सब्जी इकट्ठे बना लेती हूँ मैं, और पराठे Roti ये तो है कि थोड़ी देर बाद भी सेक दूँगी, क्योंकि अभी सुबह सुबह से बना के एकदम ठंडा हो जाएगा ना, जब गुप्ता जी को खाना है या शुभी को खाना है उस टाइम पे मैं गरम सेक दूँगी। तो बस शुभम के लिए सिर्फ दो पराठे सेके और उसका नाश्ता, मैं बोल रही हूँ नाश्ता करना है तो paratha खा लो, एक सेक लूँ, तो मना कर रहा है शुभम।
तो फिर नहीं सेका। पर semkisabji इकट्ठे बना लिए सबके एक साथ के हिसाब से। और गुप्ता जी को आज सुबह जल्दी निकलना है ड्यूटी के लिए, शेगांव जाने वाले हैं वो आज, तो वो भी नाश्ता करके निकलेंगे, सब्जी paratha ही खाएंगे, तो थोड़ा देर से खाएंगे। शुभम चला गया। सबका एकदम टाइम से रहता है और आज गुप्ता जी को भी जल्दी निकलना है। हमारी मनी प्लांट में दो मनी प्लांट के पत्ते के बीच में एक बहुत सुंदर ब्यूटीफुल सी जो बर्ड्स होती हैं ना, सुई जैसी जिनकी चोंच होती है और बहुत नाजुक सी छोटी सी प्यारी सी, उनका बेबी हुआ है, मनी प्लांट के पत्ते के बीच में है। अब लंच के लिए बना रही हूँ मैं, अ, पुलाव, सोया बड़ी पुलाव, जिसके लिए मैंने कुकर में घी डाल के गरम किया है और इसमें खड़े मसाले डाले हैं, तेज पत्ता, लौंग, काले मिर्ची, डोड़ा, जीरा और इसके साथ ही मैंने बारीक लंबा लंबा पतला पतला प्याज काटा है, पतला पतला एकदम वो डाला है, अदरक कद्दूकस किया हुआ डाला है और सबको मिक्स कर लिया है। शायद खड़े मसाले में मैं दालचीनी बोलना भूल गई, मैंने दालचीनी भी डाली थी। और अभी डाला है बारीक कटा हुआ गाजर, थोड़े से फ्रोज़न मटर और साथ ही एक छोटू सा टमाटर और इसके ऊपर नमक, जिससे कि जल्दी से ये सॉफ्ट हो जाए टमाटर। अब सबको मिक्स कर लिया है सब्जियों के साथ में। इसमें आप बीन्स भी डाल सकते हैं, गोभी डाल सकते हैं। ये न्यूट्रेला है, मिनी चंक्स हैं जो हमने डी मार्ट से लिया था, छोटे छोटे से हैं एकदम। और इनको पानी में डाल के मैंने थोड़ी देर के लिए भिगो के रखा था, तो एकदम सॉफ्ट हो गए हैं। फिर हाथों से निचोड़ के निकाल लिया है। और अभी मैंने हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और बहुत ज़रा सी लाल मिर्ची का यूज़ किया है। इसमें मैं हरी मिर्ची डालना भूल गई थी शुरुआत में ही, तभी जब मैं मसाले डाल रही थी तो मुझे याद आया, फिर मैंने लाल मिर्ची थोड़ी सी डाली है। और ये भीगे हुए बासमती चावल हैं जो कि मैंने आधा घंटे पहले ही एक कप चावल भिगो के रखा था। तभी मैंने एक कप न्यूट्रेला भी ली थी, मतलब एक कप न्यूट्रेला और एक कप चावल भिगो के रख दिया था। और अभी लंच टाइम पे पुलाव बना है, क्योंकि गुप्ता जी शेगांव गए हैं सुबह ड्यूटी में, तो सीधा रात में ही आएंगे। तो लंच में मैं, शुभी और शुभम, हम तीन लोगों का है लंच, तो मैंने फिर इसलिए पुलाव बनाया। पानी डालने के बाद मैंने डाला है थोड़ा सा होममेड गरम मसाला और साथ ही थोड़ा कटा हुआ धनिया पत्ता। पानी इसमें कम लगता है, जो बासमती चावल जो मैंने यूज़ किया है, क्योंकि हर चावल की तासीर अलग है, इसमें मैं ज़्यादा पानी डाल दूँ तो ये गीला हो जाता है। पुराना चावल बनाती हूँ उसमें डबल पानी डालती हूँ, लेकिन इसमें जितना चावल उतना ही पानी, बस इतना कि ये भी डूब जाए, जैसे जो न्यूट्रेला और चावल है ना वो डूबा हुआ सा रहे। तो मैंने बिल्कुल उतना ही पानी डाला जितना चावल थे हमारे। और दो विसल आई थी कि बंद, दूसरे में ही बंद कर दी थी, एक स्टीम आई तुरंत दूसरी बंद कर दिया। और पूरी स्टीम निकलने के बाद मैंने कुकर खोला, ऊपर से कटा हुआ धनिया पत्ता डाला और मिक्स कर दिया। ये न्यूट्रेला पुलाव मेरे दोनों ही बच्चों को बहुत पसंद है, बहुत ज़्यादा। और चूँकि जब लंच में प्रॉपर दाल रोटी सब्ज़ी नहीं बननी होती है तब इस तरह के शॉर्टकट मैं ज़रूर ट्राई करती हूँ। और इसमें मैंने घी डाला है, प्लेट तैयार शुभी को।
लंच शुभम तीन बजे के बाद आएगा। हालांकि वो कह रही थी बार बार कि मैं बाद में खाऊंगी, मैंने कहा नहीं खाओ अभी, <laughs> फिर शुभम आएगा तब खा लेगा, वो ठंडा हो जाएगा ना तीन बजे के बाद तो। और शुभम आया स्कूल से, उसने भी पुलाव खाया, उसको भी बहुत अच्छा लगा, यानी दोनों बच्चों ने शौक से खाया और वाकई में वो गरम गरम बहुत टेस्टी लग रहा था। बहुत ज़्यादा मसाले नहीं अच्छे लगते मुझे, मतलब जैसे मैंने डाले ना हल्के मसाले और अच्छा सा टेस्टी वाला <laughs> पुलाव। चटनी की कमी लग रही थी, आज चटनी नहीं थी, मुझे हरी चटनी पसंद है पुलाव वगैरह के साथ। अब मैं मिशन घी Paneer मलाई में चल रही हूँ। ये मलाई मैंने सुबह फ्रिज से बाहर निकाल के रखी थी, मलाई मैंने अभी फेंटी है। अब मलाई में मैं दही नहीं डालती हूँ क्योंकि अब मैं इस पानी का यूज़ Paneer में करती हूँ। पहले मैं दही डाल के रखती थी तो ये जो पानी होता था इसी में इडली बनती रहती थी। अब चूँकि कई बार इडली डोसे का प्रोग्राम बनता है तो दाल चावल के डोसे इडली बनती रहती हैं, तो सूजी की इडली कम ही बन रही हैं। इसी वजह से फिर अब इस मट्ठे का मैं क्या ही करूँ, इसीलिए अब मैंने ये किया है कि इसका पूरा पानी तीन बार फेंट फेंट करके मलाई को पानी निकाल के दूसरे बर्तन में रख लिया। अब जो ये मक्खन है इसे हम गरम करेंगे। लास्ट टाइम किसी ने क्वेश्चन किया था कि आपने दही नहीं डाली है तो फिर अब ये मक्खन कैसे? कोई नहीं, जब ये मक्खन बन गया है इसमें आप एक चम्मच दही डाल करके रख दो चार छः घंटे के लिए, फिर इसको फेंट लो एक बार फिर से, तो मस्त मक्खन तैयार हो जाएगा। और अब ये पूरा गरम करने के लिए रखा है मैंने, क्योंकि पहले घी बना लेती हूँ। तब तक मैंने छोटे कुकर में चावल भी धुल के रखे हैं, प्लेन राइस, क्योंकि अगर घर में कढ़ी बने तो बच्चों को चावल चाहे थोड़े से मिले उनको खाना अच्छा लगता है। और गुप्ता जी को तो चावल नहीं खाना है, सुबह भी वो paratha सब्जी खा के गए थे, तो उनके लिए मैं फुलके सेकूँगी। और बस अब घी तैयार हो गया, बहुत जल्दी घी बन जाता है। मक्खन गर्म हुआ। आज मैं लास्ट में घी में डाल रही हूँ हल्का सा नमक और हल्की सी हल्दी पाउडर। इससे दानेदार रवेदार घी तो बनता ही है नमक डालने से, और घी हल्की सी हल्दी डालने से पीला पीला सा जो घी मिलता है ना बाज़ार में, वैसा वाला कलर दिखेगा आपको। लेकिन इस घी को हम अलग रखेंगे क्योंकि व्रत में खाने के लिए नमक नहीं चलता है या फिर हल्दी का यूज़ नहीं करना है, इस वजह से इसको मैं अलग डब्बे में भर के रखूँगी। पर मैं टिप के लिए बता रही हूँ, ये बात मैं पहले ही बता चुकी हूँ, अगर आपने पुराने वीडियोस देखे होंगे तो मैंने बहुत बार ये मिक्स किया है हल्दी और घी, जिससे रवेदार घी बनता है, खुशबू और टेस्ट भी बहुत अच्छा लगता है। और इसे हम साइड में रख लेंगे, इसे हम डेली यूज़ में यूज़ कर लेंगे, मतलब कुकिंग में। उसको पूरे डब्बे में मिक्स नहीं करूँगी, कोई किसी का व्रत हो, कभी ज़रूरत पड़े पूजा के लिए तो। और घी छान के साइड में रखा। अभी जो मलाई फेंटने के बाद पानी निकला था उसमें मैंने दो गिलास दूध डाला है। जो पानी निकला था मलाई का उसमें दो गिलास दूध डाला है। और दूध डाल करके जैसे ही उस बर्तन को गर्म करने रखा है हमने, तो वो फटना शुरू हो गया, क्योंकि वो जो पानी था उससे Paneer बनेगा। और जैसे ही धीरे धीरे गर्म होते होते वो धीरे से स्टार्ट हुआ फटना, और फिर जब वो बॉयल होने लगता है तब उस स्टेज में इंडक्शन ऑफ कर दिया।
अब ऊपर ऊपर पूरा थक्का सा जमा हुआ है जैसे पनीर का। अभी यहाँ पर उसी बर्तन में जिसे मैंने घी बनाया था, चूँकि उसे साफ़ करना है तो क्यों ना उसे गर्म पानी डाल दिया जाए। यानी कि ये जो हमने पनीर छाना है, इसको मैंने छन्नी के ऊपर रख दिया है पनीर मेकर और इसमें डाल दिया है पनीर। मुझे लास्ट टाइम किसी ने टिप दी थी कि ये जो पनीर मेकर के छेद से साइड से पनीर निकलती है और फैलती है पनीर के दाने दाने, इससे अच्छा आप इसमें रुमाल लगा लो, फिर आप पनीर डालो तो बीच में से पूरा पनीर रहेगा, साइड से ये बाहर से छेद जो है ना इसमें से निकलेगा नहीं और ये बिल्कुल अच्छे से परफेक्ट रहेगा। मैं पतला रुमाल ढूँढने वाली थी, शाम को देख रही थी, दिख ही नहीं रहा, मोटा सा मिला था, एक दिखा रुमाल साफ, तो फिर वो मेरा मन नहीं हुआ यूज़ करने का, मैं किसके लिए पतला कपड़ा तैयार करूँगी, फिर इसका यूज़ करूँगी। <laughs> और अब मैंने चावल रख दिए हैं इंडक्शन में, क्योंकि मैंने चावल की तैयारी उसी समय कर ली थी जब मैं घी बना रही थी, और जो पनीर है, पनीर मेकर, उसे मैंने फ्रिज में रख दिया है। जैसे ही मसालदानी में देखा है कि कुछ मसाले निकाल रही थी मैं, तो इसमें कुछ मसाले खाली हैं, तो फिर लगता है ना कि चलो भर लो। फिर एक को भरने बैठो, धनिया भर रही थी, धनिया खाली हो रह चुकी थी, तो फिर हल्दी भी भर ली और मिर्ची भी भर ली। ये तीनों सूखे मसाले मैंने अभी इसमें भर लिए हैं। और आज मैं दिखा रही हूँ फिर से, कई बार दिखा चुकी हूँ, ये हींग की डब्बी, सिक्का हींग की डब्बी, जो कि हम यूपी से ला के रखते हैं। एक डब्बी लाए तो बहुत दिनों तक चलती है, तो ये स्पेयर में रखी हुई थी, मुझे पता था ख़त्म होने वाली है, तो इससे पहले ही से ये वाली तैयार रखी रहती है। ये जो स्टील की डब्बी है, ये कोई ब्रांड नहीं है, स्टील की डब्बी तो नॉर्मल स्टील की डब्बी है। इसमें मैं सिक्का हींग को रिफ़िल कर लिया करती हूँ हमेशा, इसीलिए क्योंकि जो सामने मसालदानी रहती है वहीं बगल में हींग की डब्बी रखी रहती है। एक डब्बी पूरी सिक्का हींग मेरी इस डब्बी में पूरी आ जाती है स्टील वाली में, और मैंने थोड़ी सी हींग निकाली है। जीरा, मेथी, राई, हींग और लाल सूखी मिर्ची ये मैंने अभी निकाल के रखा है। अभी मैंने कढ़ाई में घी डाल के गरम किया है और ये जो राई, जीरा, मेथी, हींग और लाल सूखी मिर्ची है इसको घी में डाला है। साथ ही कसूरी मेथी भी डाला है इसी टाइम पर घी में। अब क्या कहने, खुशबू इतनी बढ़िया आ रही थी। और सूखे मसालों में हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्ची और थोड़ा सा करी पत्ता, जो कि मैंने लास्ट में जानबूझ के डाला है। अगर उस समय डालती तो घी ऐसे उड़ने लगता ना, इसीलिए काट के डाला है करी पत्ता। और जो अभी हमने पनीर छाना है वो पानी जो है वो मैंने अभी एक कटोरा डाल दिया है, उसमें नमक भी डाल दिया, इंडक्शन बंद कर दिया, उसको साइड में रख दिया तड़के को। अभी मैंने लिया है बेसन हाफ कप और इसमें वही पानी डाला है जो पनीर से पानी निकला है और इसे फेंट दिया है। और ये टिप भी मुझे बताया था कमेंट सेक्शन में किसी ने कि इस पानी से कढ़ी बहुत अच्छी बनती है और वाकई कमाल की कढ़ी बनती है। मतलब कढ़ी खाते वक्त इंसान को बोलना ही है कि आज की कढ़ी बहुत अच्छी लग रही है, चाहे उसने ज़िंदगी भर कढ़ी क्यों ना खाई हो।
और ये है इमली, क्योंकि इस पानी में खट्टापन उतना अच्छा परफेक्ट नहीं होगा जो हम लोगों को कढ़ी में चाहिए होता है, इसलिए मैं इमली डालती हूँ इसमें। इससे हल्का सा खट्टापन जो इमली वाला आता है वो चार चाँद लगा देता है इसके स्वाद के। मतलब इंसान उंगलियां चाटने लग जाए अगर हाथों से चाल चावल Kadhi Chawal खा रहा है, और यदि चम्मच से खा रहा हो तो चम्मच को खच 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 चम्मच से चाट चाट के चाट जाएगा, ऐसी बात है। और इमली डालने के बाद अब ये पूरी कढ़ी हमारी पक चुकी है। लास्ट में मैंने बूंदी डाली है, कटा हुआ हरा धनिया डाला है और ये कढ़ी तैयार। लेकिन अभी इसको थोड़ा और जायका देने के लिए मैंने तड़के पैन में घी गरम किया, थोड़ी सी मिर्ची पाउडर डाली और गैस बंद करके ये तड़का हमने डाला कढ़ी के ऊपर। क्योंकि कितना भी पहले तुम मिर्ची डाल लो, लेकिन जो वो ऊपर से तड़का बनता है ना कढ़ी में, इससे टेस्ट डबल हो जाता है। और बस मिक्स कर दिया तड़का। boondikikadhi मैं अक्सर ही बनाती हूँ प्लेन, ये एकदम ना इसमें झंझट नहीं होती है। बेसन घोलो और छौंको बघारो और बूंदी डाल दो। बच्चों को पसंद भी बहुत है, पीने में अच्छी लगती है उन लोगों को। पकौड़ी के रेयर बनाती हूँ, फिर पकौड़ियों से कम खाना है पर पीना उनको कढ़ी है। अभी मैं बूंदी भी बना के रखूँगी, ख़त्म हो रही है, थोड़ी सी बूंदी बची हैं। और किसी ने कमेंट में भी कहा है कि अभिलाषा बेसन की बूंदी बनाना, तो बनाऊँगी मैं। आज ही पहले सोचा था कि बना ही लूँ, उसके बाद कढ़ी छौंकूंगी, लेकिन लगातार काम काम में फिर मैं भूल गई। और गुप्ता जी सुबह गए थे शेगांव ना, तो अभी आ गए हैं। जब मैं कढ़ी छौंक रही थी उस टाइम पे, घी जब छान रही थी तब आ गए थे। तो ये था कि अब सीधे खाना बनाऊँ, क्योंकि सुबह नाश्ता करके निकले थे, लंच नहीं लेके गए और ना ही वहाँ किया कुछ, जो भी खाया हो हल्का फुल्का। तो मुझे था कि जल्दी से बनाएं। और ये लिज्जत पापड़ हम लोग लाए थे ना डी मार्ट से, वही मैंने अभी माइक्रोवेव में रोस्ट किया है इनको। और थाली तैयार। गुप्ता जी को चावल नहीं खाने थे इसलिए कढ़ी रोटी और पापड़, शुभम का कढ़ी रोटी चावल सब चीज़, और शुभी सिर्फ Kadhi Chawal. और अब बच्चों के लिए gulab jamun जो कि मैंने कल बनाए थे और रेसिपी भी शेयर की थी, एकदम सॉफ्ट बने हैं आज तो क्या ही कहने, मतलब पूछो मत, मुंह में डालते ही घुल जाएं। गुप्ता जी को नहीं खाना है, बच्चों को खाना है, इसलिए दो कटोरी निकाला गया है। और मैंने कहा कि भाई मैं पहले बर्तन धुलूँगी उसके बाद बैठूंगी खाने, क्योंकि घी के बर्तन इकट्ठे होते चले गए थे, जबकि मैं घी के बर्तन उसी समय धुलती हूँ अलग-अलग हाथों से, लेकिन आज मैं इकट्ठे सारे बर्तन धुले। अब बाद में मैं बैठ के खाना खाऊंगी आराम से, Kadhi Chawal, मज़े से टीवी देखूंगी। Thanks for watching.